Hello friends, Tally tutorial series की इस वीडियो में आप लोग का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे POS के बारे में। POS यानी point of sale. Point of sale P O S का यूज हम लोग जनरली तेजी से बिल बनाने के लिए करते हैं। जब भी आप मॉल में जाते हैं, जब भी कोई स्टॉक आइटम आपको जो भी चाहिए आप पसंद करके काउंटर पे लाते हैं, तो काउंटर पे बैठा व्यक्ति क्या करता है, एक मशीन जिसको हम लोग बार रीडर बोलते हैं, उसके थ्रू उस स्टॉक आइटम को स्कैन करने के बाद तुरंत बिल आपको आपके हाथों में दे देता है। और वो बिल पे काफ़ी इंफॉर्मेशन भी होती है, जैसे आपने पेमेंट किसके थ्रू किया, कैश के थ्रू पेमेंट किया या किसी कार्ड, डेबिट या क्रेडिट कार्ड का यूज किया, चेक के थ्रू किया, कितना पेमेंट किया और कितना बैलेंस आपका बचा हुआ है, इन सारे डिटेल उस बिल पे होते हैं। इसके अलावा कुछ मैसेजेस भी होते हैं, जैसे thank you, visiting again, हाँ, बहुत सारे मैसेजेस भी उस बिल पे होते हैं। तो इन सारे चीज़ों को हम टैली के थ्रू कैसे करेंगे, इस वीडियो में हम डिटेल से समझेंगे, तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं शिव, Ideal Technical चैनल में आप लोग का स्वागत है। यदि आप M S Office, accounting with Tally, designing, programming, web developing में मास्टर और एक्सपर्ट होना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, हम टैली स्क्रीन पे आ गए हैं। टैली में मैंने पहले से Ideal Technical नाम का एक कंपनी बना के रखा हुआ है। अब इस कंपनी में हम पहले जीएसटी एक्टिव करते हैं। एफ इलेवन एफ इलेवन और F two, F eleven और एफ थ्री प्रेस करते हैं और यहाँ से दोनों ऑप्शन प्रेस करके इन सारी इंफॉर्मेशंस पे हम आ, सारे डिटेल्स भर देते हैं। ये अपना जीएसटी नंबर, हमने एक डमी डेटा लिया है, आप भी इसी तरह भर सकते हैं। बाकी इंफॉर्मेशन हमारे लिए सूटेबल है तो इसलिए एंटर एंटर करते हुए हम इस ऑप्शंस को सेव कर लेते हैं। पूरे मेनू को हम इस तरीके से एंटर करते हुए इसको हम सेव कर लेते हैं। इस प्रकार हमारा जीएसटी एक्टिव हो गया। स्कैप करके हम गेटवे ऑफ टैली पर पहुंचते हैं। गेटवे ऑफ टैली पे जाने के बाद हम इन्वेंट्री इन्फो में हम जाते हैं और स्टॉक आइटम बनाते हैं। सपोज करिए कि हमारा जो कंपनी है कंप्यूटर पार्ट्स को बेचता है, तो कंप्यूटर पार्ट्स का हम सारा स्टॉक आइटम बनाएंगे। पहला स्टॉक आइटम हम रख लेते हैं कीबोर्ड। कीबोर्ड यहाँ पे दिया, अंडर में हम यहाँ पे स्टॉक ग्रुप बनाएंगे, एल्ट सी प्रेस करेंगे, कंप्यूटर्स कंप्यूटर्स पार्ट्स हमने यहाँ पे रख दिया और प्राइमरी रहेगा, और जीएसटी को डिटेल हम यहाँ पे यस करेंगे और ये सब ऑप्शंस की ज़रूरत नहीं, इसको एंटर करके आगे करेंगे। टैक्सेबिलिटी में आपको हमें टैक्सेबल चुनना है, यहाँ पे एंटर कर दिया। मान लेते हैं यहाँ अट्ठारह परसेंट का टैक्स लग रहा है, एंटर से हम इसको सेव करते हुए सेव कर लिया। अब हमें यूनिट्स पूछ रहा है, एल्ट प्लस सी करके हम पीसेस बना लेते हैं, पी सी एस, और इसका फुल फॉर्म देते हैं फॉर्मल नेम में, और एंटर से हमने इसको सेव कर दिया। <clears throat> अब यहाँ से अल्टरनेट यूनिट की कोई ज़रूरत नहीं, एंटर एंटर करते हुए हम इंफॉर्मेशन इस मेनू इस विंडो को हम सेव कर लेते हैं। इसी तरह एक और स्टॉक आइटम बना लेते हैं, माउस, कंप्यूटर पार्ट्स, पीसेस, बाकी इंफॉर्मेशन जैसा है उसी तरह रहने देते हैं। टी एफ टी जो हमारा मॉनिटर होता है वो T F T, computers parts, बाकी सारी इंफॉर्मेशन उसी तरह रहते हुए एंटर से सेव कर लें। अब हमने तीन स्टॉक आइटम बनाया है, इसी तरह बाकी सारे स्टॉक आइटम को सेम इसी रूल से आप इसी तरीके से बना सकते हैं। अब स्काइप करते हुए हम गेटवे ऑफ टैली पे पहुंचते हैं। अब हमें पीओस क्लास पीओस का एक वाउचर टाइप बनाना है। वाउचर टाइप बनाने के लिए आपको जैसा मालूम है, या तो आप अकाउंट इन्फो में जाइए या इन्वेंट्री इन्फो में जाइए, दोनों ऑप्शन में एक ऑप्शन मिलता है वाउचर टाइप्स। तो हम अकाउंट इन्फो में जाते हैं, वाउचर टाइप पे क्लिक करते हैं और क्रिएट पे क्लिक करते हैं और नेम में हम पीओस लिखते हैं, पीओस, और सेलेक्ट टाइप ऑफ वाउचर में हम यहाँ से सेल चुनते हैं, सेल। बाकी सारी इंफॉर्मेशन जैसा है उसी तरह रहते हुए हम इस ऑप्शन पे आते हैं, यूज फॉर पीओस इनवॉइसिंग के सामने हम यस करते हैं। अब यहाँ से जो भी मैसेज आपको बिल पे प्रिंट कराना होता है आप यहाँ से मैसेज टू प्रिंट पे करेंगे। यहाँ से आप जैसे पहला मैसेज मैं चाहता हूँ thank you हो जाए, thank you. फिर <clears throat> यहाँ से print message to message to print to, मतलब दूसरा मैसेज क्या चाहते हैं, मैं चाहता हूँ कि वहाँ पे विजिटिंग अगेन हो, ठीक है। फिर डिफ़ॉल्ट प्रिंट टाइटल, अगर कोई डिफ़ॉल्ट टाइटल टू प्रिंट है देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। मीन्स जैसे कंपनियां बहुत सारे मतलब फेस्टिवल ऑफर, बहुत सारे ऑफर्स निकालती हैं, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं फेस्टिवल ऑफर ऑफर। <clears throat> यहाँ से बाकी सारे इन्फॉर्म, हाँ यहाँ से देखिए डिक्लेरेशन है, डिफ़ॉल्ट रूप से पहले से टैली सेव किया, अगर आप उसको चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे यस करके देखिए ये डिक्लेरेशन के अलावा कोई दूसरा डिक्लेरेशन चाहते हैं तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। मुझे चेंज करने की ज़रूरत नहीं है इसलिए मैं स्कैप करता हूँ और यहाँ पे नो करके हम एंटर करते हैं। नेम ऑफ क्लास में आपको यहाँ पे आके देना है पीओस क्लास या कुछ भी आप नाम आप देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। एंटर करेंगे।
अब यहाँ से आपसे पूछ रहा है कि आप किसके थ्रू कस्टमर से पेमेंट एक्सेप्ट करेंगे, लेंगे। गिफ्ट वाउचर, कंपनियां गिफ्ट वाउचर भी देती है, आपने नाम सुना होगा कि इतने का गिफ्ट वाउचर दो सौ ढाई सौ। तो उसी तरह का अगर गिफ्ट वाउचर दे अलाउ करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अल्ट प्लस सी से गिफ्ट वाउचर का आपको लेजर बनाना पड़ेगा, गिफ्ट वाउचर <clears throat> और यहाँ से गिफ्ट वाउचर का लेजर हम सन्ड्री डेप्टर्स में बनाएंगे। क्यों बनाएंगे? क्योंकि ये कस्टमर से रिलेटेड है और कस्टमर से जितने भी लेजर्स होते हैं वह सन्ड्री डेप्टर्स में बनता है। बाकी सारी इंफॉर्मेशन पे हमें कुछ नहीं करना है, एंटर एंटर करते हुए इंफॉर्मेशन इसको ख़त्म सेव कर लेना है। फिर उसके बाद हम आते हैं <clears throat> यहाँ से मुझे पूछ रहा है क्रेडिट डेबिट कार्ड पेमेंट, जी हाँ हमें लेना है। तो एल्ट सी से हम अपने एस बी आई का चाहे जो भी बैंक का एक लेजर बना लीजिए, एस बी आई का लेजर बैंक अकाउंट। बाकी सारी इंफॉर्मेशन अगर आप देना चाहें तो दे सकते हैं, नहीं तो मुझे ज़रूरत नहीं है। एंटर से हमने इसको सेव कर लिया। फिर चेक अगर आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो एस बी आई का हमने रख लिया, कैश लेना है तो कैश ले लिया। अब इतनी इंफॉर्मेशन भरने के बाद हम नेक्स्ट लाइन नेक्स्ट सेंटेंस पे जाते हैं। तो यहाँ पे लेजर नेम पूछ रहा है, तो एल्ट सी से हम यहाँ पे सेल का लेजर बनाएंगे, सेल अकाउंट, यहाँ से हमारा सेल्स अकाउंट है और बाकी सारी इंफॉर्मेशंस है अप्लीकेबल। हम गुड्स बेच रहे हैं तो गुड्स करेंगे, एंटर से हम इसको सेव कर दिया। फिर यहाँ से सेल, बाकी सारी इंफॉर्मेशन जैसे है उसी तरह रहने देते हैं। अब यहाँ पे जी एस टी और S G S T taxes यहाँ पे देना है, तो एल्ट सी से हमने एस जी एस टी का हमने एक लेजर बनाया जो ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंदर होगा अंडर में। यहाँ से जी एस टी चुनेंगे और यहाँ पे स्टेट टैक्स और बाकी सारी इंफॉर्मेशन एंटर करते हुए सेव करेंगे। फिर यहाँ से Alt C C G S T हमने चुना और यहाँ से ड्यूटीज एंड टैक्सेस और यहाँ से हमने जी एस टी चुना और यहाँ पे सेंट्रल टैक्स यहाँ से एंटर करते हुए हमने इसको सेव कर दिया। ओके, और ये एंटर फिर से हमने एंटर करते हुए ये हमने एक्सेप्ट कर लिया। इस तरीके से हमने पीओस का एक वाउचर टाइप बना लिया। ओके, इतना काम करने के बाद हम गेटवे ऑफ टैली पर फिर से जाते हैं और यहाँ से अकाउंटिंग वाउचर पे सेलेक्ट करके एंटर करते हैं और सेल वाउचर्स को हम लोग जब क्लिक करते हैं तो हमारे सामने आ, ये ऑप्शन आता है कि आपको पीओस का यूज करना है कि सेल्स का, क्योंकि सेल के अंदर ही हमारा पीओस बना है तो इसलिए आपसे पूछ रहा है, तो हमें पीओस यूज करना है। अगर आपको वाउचर क्लास बना यूज करना है कि नहीं, तो पहले हम लोग देख लेते हैं कि अगर हम वाउचर क्लास यूज करते हैं तो क्या इफेक्ट पड़ेगा, अगर नहीं करते हैं तो क्या। तो पहले नहीं करना पहले हम देख लेते हैं कि बिना पीओएस क्लास यूज किए वाउचर एंट्री करते हैं तो क्या इफेक्ट होता है। तो अभी हम not applicable करते हैं और देखिए यहाँ से पार्टी नेम में पूछ रहा है, तो पार्टी नेम में जनरली नाम वाम देने की ज़रूरत नहीं है, एंटर कर दिया। और सेल में सेल अकाउंट, फिर इसके बाद जो भी स्टॉक आइटम आपको लेना है देखिए। और एक चीज़ थोड़ा सा यहाँ पे आप समझ लीजिए कि जब पीओएस की एंट्री करते हैं तो कस्टमर सिंगल मोड में भी पेमेंट कर सकता है, multiple mode. Single mode payment में कस्टमर केवल कैश के थ्रू पेमेंट करेगा, जबकि मल्टीपल मोड में आप जो जो एक्टिव किए हैं gift voucher, credit card, cheque, cash, P O S class बनाते समय वो सारा एक्टिव हो जाएगा। तो अभी हम सिंगल मोड में करते हैं। जैसे मान लीजिए कंट्रोल पी किया, देखिए यहाँ पे कैश किया, या यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं मल्टीपल सिंगल। देखिए यहाँ पे ऑप्शन सारे बढ़ रहे हैं, कम हो रहे हैं। ये देखिए सिंगल मोड है, मल्टीपल करने के लिए फिर से आप इस पर क्लिक कर देंगे या कंट्रोल प्लस पी प्रेस कर देंगे। तो पहले हम सिंगल मोड में करते हैं। जैसे एक पीस कीबोर्ड है और मान लीजिए ये एक पीस कीबोर्ड का रेट आठ सौ रुपये है और एक माउस ले लेते हैं। एक माउस एक पीस है जिसका रेट पाँच सौ रुपये है और ये है। इसके बाद हमें इस पर टैक्स भी लगाना है, सी जी एस टी और एस जी एस टी का हमने एक टैक्स लगा दिया और टोटल हमारा बिल बना कितना, पंद्रह सौ चौंतीस रुपये। और यहाँ से हमारा कैश कैश पंद्रह सौ चौंतीस में कस्टमर ने हमें दो हज़ार रुपया दिया और यहाँ से बैलेंस में हमारा चार सौ छाछठ बना, देख रहे हैं दो हज़ार और बैलेंस, और इसको एंटर से हमने सेव कर दिया। <clears throat> देखिए इस तरीके से हमारा बिल जनरेट हो गया, आप देख सकते हैं। देखिए सारा इन्फॉर्मेशन आपका आ गया, कितना बिल है, कस्टमर ने टेंडर्ड किया दो हज़ार, यानी टेंडर्ड का मतलब कैश दिया, चार सौ छाछठ रुपये हमारा बचा है, पंद्रह सौ चौंतीस का बिल है। अभी देखिए thank you, visiting again, festival offer, ये सब सारे इन्फॉर्मेशन आपका ऑटोमेटिक बिल ऑटोमेटिक प्रिंट हो गया। तो इस तरीके से आप तेज़ी से बिल बना सकते हैं। ये तो हमारा पीओएस में था। सिंगल मोड में अगर आप मल्टीपल मोड में करते हैं तो कैसे होगा, अब यहाँ से आप कंट्रोल पी या यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ से पार्टी नेम में अगर आप देना चाहते हैं तो लेजर बना के सन्ड्री डेप्टर के अंदर दे सकते हैं, हमें ज़रूरत नहीं है तो हम एंटर कर लेते हैं। और सेल में सेल अकाउंट और कीबोर्ड, कीबोर्ड में एक पीस, माउस एक पीस। अब देखिए S G S T, C G S T और यहाँ से अब देखिए पंद्रह सौ चौंतीस रुपये हमारा हुआ। पंद्रह सौ चौंतीस में अब हमारा गिफ्ट वाउचर अगर सौ रुपये मान लीजिए गिफ्ट वाउचर यूज करना चाहते हैं तो सौ रुपये का गिफ्ट वाउचर दे दिया। अगर क्रेडिट कार्ड अगर यूज करना है तो एस बी आई के थ्रू कितना, चौदह सौ चौंतीस अभी हमें चाहिए। चाहे तो कस्टमर दे सकता है डेबिट कार्ड के ही थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू, लेकिन हमें सारे ऑप्शन का यूज करके दिखाना है तो मैं थोड़े थोड़े पैसे हर ऑप्शन से ले लेता हूँ। तो मान लीजिए पाँच सौ रुपया उसने डेबिट कार्ड के थ्रू पेमेंट किया और उसका कार्ड नंबर ये था। फिर उसके बाद cheque number, cheque S B I से चेक अभी पाँच सौ रुपया दिया, और जिसका बैंक किस बैंक का दिया, मान लीजिए बी ओ बी का, चेक नंबर हमारा ये है। और कैश हमारा बचा चार सौ चौंतीस मुझे चाहिए, कस्टमर ने हमें पाँच सौ रुपया दिया, ये बैलेंस बचा। एंटर से हमने इसको सेव कर दिया। सेव करने के बाद देखेंगे बिल ऑटोमेटिक प्रिंट हो गया। अब देखिए सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे शो हो रहा है कि गिफ्ट वाउचर कितने का है, credit debit card, card number, cheque cheque सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो कर रहा है। आपके सारे स्टॉक आइटम के डिस्क्रिप्शन शो कर रहे हैं, काफ़ी इन्फॉर्मेशन, thank you visiting, सारा सेम चीज़ आ रहा है। अब तो हमने अभी POS की एंट्री विदाउट POS क्लास के यूज के किया, अब हम POS क्लास के यूज करके करते हैं तो क्या डिफरेंट होता है। तो इसके लिए हम एफ एट प्रेस करते हैं, POS चुनते हैं और POS क्लास चुनते हैं। जैसे ही POS क्लास चुना तो आपको ध्यान होगा कि देखिए अपने आप टैक्सेस के लेजर आ गए। यहाँ पे हमें सेल का लेजर जो देना होता था वो देंगे, देने की ज़रूरत नहीं है। बस आप यहाँ पे पार्टी नेम अगर है तो दीजिए, अदरवाइज आप not applicable करके एंटर करके आगे चलिए और यहाँ से बस स्टॉक आइटम चुनिए और यहाँ पे और टी एफ टी और यहाँ से सारे इंफॉर्मेशन आप देते हुए देखिए कितना तेज़ी से हमारा बिल भी बन गया। और अब यहाँ से पूछ रहा है कि गिफ्ट वाउचर कितने का देना है। मान लीजिए हमने गिफ्ट वाउचर पाँच सौ का दिया, अभी हमें अट्ठारह हज़ार सात सौ चौंतीस रुपये चाहिए। तो कस्टमर चाहे तो इसके थ्रू भी पेमेंट कर सकता है, लेकिन मुझे सारे ऑप्शंस का यूज करके दिखाना है तो थोड़े थोड़े पैसे सबसे लेते हैं। मान लीजिए वो उसने दस हज़ार रुपये का उसने कार्ड से पेमेंट किया जिसका कार्ड नंबर ये था। फिर एस बी आई अब हमें पाँच हज़ार रुपया उसने चेक के थ्रू दिया, किस बैंक का, मान लीजिए बी ओ बी का। और यहाँ से आ, सॉरी यहाँ से देखिए चेक नंबर भी डाल दीजिए, चेक नंबर ये था। और यहाँ से कैश स्टैंडर्ड पाँच हज़ार रुपया हमें कस्टमर ने कैश दिया, बारह सौ छियासठ रुपया उसका बचा। एंटर से हमने इसको सेव कर दिया और इस तरीके से देखिए ये हमारा बिल भी प्रिंट हो गया। आप इसको जूम करके देख सकते हैं। देखिए काफ़ी इन्फॉर्मेशन, काफ़ी तेज़ी से बिल हम POS के थ्रू बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप POS यूज करके आप अपने शॉप पे या अपने बिजनेस में या कहीं पे भी जहाँ पे जॉब कर रहे हैं आप बिलिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं। ओके, इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि वीडियो पसंद आई तो लाइक करिएगा, दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.